हेलो स्थो आज गे वीडियों में बात क्या हूं आउजा का डी एक्स ए पें 302 तो इस एम्विलिफायर में कितना बेस और कितना टॉप चला सकते है जो कि एम्विलिफायर आपको थोड़ा सा न्यूंड मोडल में दिखने हो के मिल जाता है और लास्ट में इसका पराज भी ज चल गया चल बात के लेता है उसका कितना बीरिज मोड में लोड देना चाहिए वीडिता है एक्यूंस और टकी से जाम करता है जो कि आपको नौनल सब्सक्राणे हो करते हैं जो spectrum स्ट्राशकर मिल जाता थे उसका दिन फैक्टर मील जाता तोषन जो कि यह बात के लेते हैं इसे आपकी स्थरह बेस और कितना चला सकते एटों में तो एटों में आपका छेस पचास वाड मिल जाते हैं आपको आउजा का जो आपको आपको अराम से चल जाएगा और आपको काफी बेस सुनने को मिलेगा बहुत अच्छा वह चले बात के थोड़ा ज्यादा मत जाहिए थोड़ा सुथना ही रेने दिश आपको लाइटम से रहेगा चले बात कले से बात के बाद में तो आपको चार इस पेल है जो कि आपको नोल पता होगा तो चले बात करते ब्रिज मूड एटों में तो एटों में आपका कोई 24 वाट का बेस है तो उसमें लागा सकते कोई बात ने चल सकता लेकिन इससे थोड़ा कम हो तो भी बेतर रहेगा मतलब काम होने से अच्छा बज़ता है इसलिए मैं कहता हूं पंच आपको दिखने को ज्यादा मिलता है सुनने को और चले इसका फोर में थोर में आपको कितना आपको कम से कम इसमें आप दो आजार के ज्यादा मतलौ हो जाता कम पंदर समर्पंदर साब लगाना पड़ेगा दो बेस ताप इसमें आपको बच सकता कोई बात नहीं चले इसका बात करें प्राइज के बाएं तो इसमें आपका 49 मतलब 1000 मिल सकता है में पर सकता है लागो उतना मिल जाग मारकेस सबसाब कम ज्यादा होते रहता है इसा आप दो देख लेजेगा चलिए ने इस दरब रिटों में थांक्स तो वाज़ें